आज मैं आपका परिचय एक ऐसी प्रैक्टिस से करवाने जा रही हूँ जो आपके पूरे शरीर को स्वस्थ रखने में मदद करेगी, आपके हार्ट को स्वस्थ रखेगी। देखिए, हमारे शरीर का सबसे इम्पॉर्टेंट अंग जो है, सबसे वाइटल ऑर्गन है, वो है हमारा हार्ट, हमारा दिल। और आप सब जानते हैं, शरीर में बढ़ा हुआ कोलेस्ट्रॉल आपके दिल का सबसे बड़ा दुश्मन है। वैसे तो हमारे शरीर में गुड कोलेस्ट्रॉल, बैड कोलेस्ट्रॉल दोनों तरह के होते हैं, लेकिन ख़राब लाइफस्टाइल के कारण, गलत खान पान के कारण ये जो बैड कोलेस्ट्रॉल है ये बढ़ने लगता है, आपकी खून की नलियों में जमा होने लगता है और इसका बहुत बुरा असर दिल पर पड़ता है। तो हमारे योग शास्त्रों में कुछ ऐसे नेचुरल, ऐसे असरदार तरीके बताए गए हैं जो ना सिर्फ आपके इस बढ़े हुए कोलेस्ट्रॉल को कम करेंगे बल्कि आपके पूरे शरीर को अनेक तरह के फ़ायदे देने वाले हैं। तीन हस्त मुद्राएं आपके साथ शेयर करूंगी। ये कितनी असरदार हैं इसका अंदाज़ा आप इस बात से लगा सकते हैं कि इसे मृत संजीवनी मुद्रा कहा जाता है, यानी जो मृत शरीर में भी जान डाल दे, प्राण शक्ति फूंक दे। नमस्कार, yog journey में मैं madhu choudhary आपका स्वागत करती हूँ। योग शास्त्र ये कहता है कि हमारा शरीर तभी तक स्वस्थ रहता है जब तक शरीर में प्राणों का प्रवाह ठीक तरीके से होता रहे। प्राण शक्ति रुकी, जिस अंग में रुकेगी वहीं पर कुछ ना कुछ रोग दिखाई देने लगेंगे। जब आप अपनी उंगलियों को एक ख़ास स्थिति में रखते हैं तो शरीर में प्राण शक्ति बहने लगती है। किसी भी तरह के अवरोध हैं वो दूर होने लगते हैं, शरीर में जो टॉक्सिन्स हैं वो बाहर निकलने लगते हैं, शरीर में खून का दौरा हर अंग तक सही तरीके से होने लगता है, हर अंग को पोषण मिलता है। वीडियो शुरू करने से पहले एक ख़ास चीज़, अगर आपको योग विद्या में, मुद्राओं में विश्वास नहीं है तो इस वीडियो को देखकर आप अपना समय खराब ना करें। ये मुद्रा वास्तव में आपकी जो बंद धमनियां हैं, जो खून की नलियां हैं, जो कोलेस्ट्रॉल के कारण बंद हो गई हैं, उन्हें खोलने का काम करती है, आपके दिल की बीमारियों के खतरे को कम कर देती है। कमज़ोर से कमज़ोर व्यक्ति भी इस मुद्रा का अभ्यास करके अपनी इम्यूनिटी को बढ़ा सकता है, अपनी प्राण शक्ति को बढ़ा सकता है। आंखों से चश्मा हट जाता है, शरीर में किसी भी तरह की जो कमियां हैं, विटामिन्स और मिनरल्स की कमियां, वो दूर होती हैं। आपके पूरे शरीर में सही दिशा में प्राण शक्ति का प्रवाह होना शुरू हो जाता है। ऐसा ही होता है जब आप प्राण मुद्रा बनाते हैं। इसीलिए तो मुद्राओं का स्थान योग शास्त्र में आसन और प्राणायाम से भी ऊपर रखा गया है। जैसा कि नाम से ही पता चलता है, प्राण मुद्रा आपके पूरे शरीर में प्राण भर देने वाली मुद्रा है। अपनी रिंग फिंगर, लिटिल फिंगर और थंब को आपस में मिला देने से बन जाती है प्राण मुद्रा। जैसा कि मैं हमेशा कहती हूँ, मुद्राओं का अभ्यास हमेशा दोनों हाथों से करें ताकि आपके शरीर का जो लेफ्ट भाग है और राइट भाग है, दोनों हिस्सों को इसका पूरा फायदा मिल सके। तो मुद्रा बनाकर आप हथेलियों को आसमान की तरफ रखें और आंखें बंद करके मुद्राओं का अभ्यास किया जाना चाहिए। इस वक्त अगर आप लंबी गहरी सांसें लेते हैं तो मुद्रा का असर 10 गुना ज़्यादा हो जाता है। कितनी देर करनी है? 15 से लेकर 45 मिनट तक। कब करनी है? सुबह कर सकते हैं, शाम को कर सकते हैं। खाना खाने के तुरंत बाद ना करें मुद्राओं का अभ्यास। अच्छा, एक और मुद्रा है जिसे कहा जाता है फैट बर्न मुद्रा। ये न सिर्फ आपके खून की नलियों की सफाई करती है, शरीर में बढ़े हुए फैट को कम करती है, आपके मेटाबॉलिज्म को बूस्ट करती है, ताकि आपके जो थायराइड ग्लैंड है जो आपके मेटाबॉलिज्म के लिए रिस्पॉन्सिबल है वो ठीक तरीके से काम करती रहे। यानी इससे आपको थायराइड में भी फ़ायदा मिलता है, बढ़े हुए कोलेस्ट्रॉल में भी फ़ायदा मिलता है, शरीर के वज़न को नियंत्रण में रखने में फ़ायदा मिलता है। तो अपनी जो रिंग फिंगर है उसे अंगूठे की जड़ पर लगा देना और अंगूठे से इस उंगली को दबा देना इस तरह से। ये बन गई हमारी सूर्य मुद्रा। इस मुद्रा को कई बार हम पृथ्वी शामक मुद्रा भी कहते हैं, कई बार अग्नि प्रदीपक मुद्रा भी कहते हैं। यहाँ पर ध्यान रखने वाली बात यह है कि सूर्य मुद्रा आपके शरीर में अग्नि तत्व को बढ़ाती है, तो वो लोग जिन्हें बहुत ज़्यादा एसिडिटी रहती है, शरीर में पित्त का प्रकोप ज़्यादा है, वो इसे अवॉइड करें। प्रेगनेंसी में, पीरियड्स के दौरान, या ऐसे लोग जिन्हें इंटरनल ब्लीडिंग की समस्या है, वो भी इस मुद्रा के अभ्यास को ना करें। बाकी सभी लोग 15 से 45 मिनट तक इस मुद्रा का अभ्यास कर सकते हैं। जैसा कि मैं हमेशा बताती हूँ, अगर आप एक बार में मुद्राओं का अभ्यास नहीं कर पाते हैं तो 2-3 टुकड़ों में कर सकते हैं। बस ध्यान ये रखना है कि चलते फिरते बातें करते हुए आपको मुद्राओं का अभ्यास नहीं करना है। एक जगह बैठकर जब मुद्राओं का अभ्यास करते हैं ना, तभी आपको उसका पूरा और सही फायदा मिलता है। और अब आ जाती है वो मुद्रा जिसे कहा जाता है मृत संजीवनी मुद्रा। ये आपके हार्ट के लिए, आपके कोलेस्ट्रॉल की समस्या के लिए वरदान की तरह काम करती है। दिल को मजबूत करने के लिए, दिल की धड़कन को नियमित करने के लिए, यहाँ तक कि पेट से जुड़ी समस्याओं से दूर रहने के लिए आपको इस मुद्रा का अभ्यास करना ही चाहिए। जानते हैं कितना इफेक्टिव है ये मुद्रा कि जब व्यक्ति को हार्ट अटैक आया हो, उसे हॉस्पिटल ले जाया जा रहा है, उस वक्त भी अगर आप इस मुद्रा का अभ्यास करवाते हैं तो उसे फ़ायदा मिलता है। देखिए, बाकी काम तो डॉक्टर करेगा, लेकिन हॉस्पिटल तक ले जाने के दौरान आप उसे इस मुद्रा का अभ्यास करवा सकते हैं। एंजाइना अटैक होने पर यह दर्द को कम करती है, ब्लड के सर्कुलेशन में सुधार लाती है। कैसे बनानी है? अपान वायु मुद्रा। तो पहले आप बनाएंगे वायु मुद्रा। अंगूठे की जड़ पर अपनी पहली उंगली को लगा देना, ये हो जाती है वायु मुद्रा। और अपान मुद्रा यानी आपकी जो बीच वाली उंगली और रिंग फिंगर है, इन्हें आप इस तरह से आपको अंगूठे की टिप पर लगा देना है। फिर से देख लें, पहले वायु मुद्रा लगाई और अंगूठे के टिप पर बीच वाली दोनों उंगलियों को स्पर्श करा देना। जो छोटी उंगली है वो सीधी रहेगी। दोनों हाथों से आप मुद्रा का अभ्यास करेंगे तो ये बन गई हमारी अपान वायु मुद्रा। 15 से 45 मिनट जब आप इस मुद्रा का अभ्यास करते हैं, ये पूरे शरीर को डिटॉक्स कर देती है। हर तरह के जो मल है शरीर में, जो रोगों का कारण है, उन्हें बाहर निकालने का काम करती है। आपके कोलेस्ट्रॉल को ठीक रखने का काम करती है। अपान वायु मुद्रा का अभ्यास करने से आपके शरीर में जो अपान वायु है, जो दूषित वायु है, वो सम हो जाती है। आपका शरीर एकदम स्वच्छ और निर्मल बन जाता है, आप स्वस्थ रहने लगते हैं। इस मुद्रा का ज़्यादा फायदा लेने के लिए आप इसके बाद 10 मिनट प्राण मुद्रा का अभ्यास ज़रूर करें। जब आप मुद्राओं का अभ्यास करते हैं, तीन चीज़ें सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हैं। थोड़ा सा पेशेंस, बहुत सारा विश्वास और लगातार प्रैक्टिस। ऐसा नहीं होगा कि आपने आज मुद्रा लगाई और आज ही आपको उसके रिजल्ट्स मिल गए। सही तरीके से करना है, लगातार करना है। मेरा दावा है रिजल्ट्स मिलना निश्चित है। वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और मोस्ट इम्पॉर्टेंट अपना बहुत सारा ख्याल रखें। मैं हूं madhu choudhary और आप इस वक्त yog journey पर हैं। नमस्कार।